ततकाल न्यूज लाइफ के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन प्रिस कीजिए नमस्कार मैं हूँ सोनीका और आप देख रहे हो ततकाल न्यूज लाइफ केंद्र के क्रुशी कानूनों के खिलाप किसानों का आंदोलन सोमवार को भी जारी है किसानों और सरकारुक के बीच आज एक बार फिर बैठक होनी है ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या आज फिर बैठक में किसान संगठन और केंद्रत किसी ठोस समाधान पर पहुंचेंगे बैठक में नए कुर्शी कानूनों को वापस लेने और नियूनतम समर्थन मुल्य यानि MSP को कानूनी स्वरुप देने पर चर्चा होंगे और बारिश के बीच 40 दिनों से दिल्ली की सीमाव पर सीके प्रदर्शनकारी किसानों ने धमकी दी है कि यदि नए कुर्शी कानूनों को वापस लेने और नियूनतम समर्थन मुल्य को कानूनी स्वरुप रदान करने की उनकी दो मागे सरकार चार जन्वरी को बैठक में नहीं मानती है तो वे अपना अंदोलन तेज करेंगे गुध्वार को हुई पिछली बैठक में पराली और बिजली संशोधन बिल पर किसानों और केंदर के बीच सहमती बनी थी पिछले बैठक में चार मुख्य मांगे थी जो लिखित में सरकार के सामने रखी गई उसमें से दो सरकार ने मान ली और उसके बाद सबसे महत्वपुर्ण मुद्दा अब वो तीन नए कुर्शी कानूनों को लेकर है आज मुख्य दोर पर दो मुद्दा पर केंदरीत होंगा पहले जो किसान संगटनों की तरफ से मांग की गई है कि तीनों नए कुर्शी कानूनों को वापस लिया जाए और दूसरा MSP की कानून लीगल गैरेंटी है उनकी मांग किसानों की तरफ से की जाएंगी वही दूसरी तरफ राजस्तान हरियाना बॉर्डर पर किसानों पर खुले आम गोलिया चलाई गई पिछले 40 दिनों से हमारे देश के किसान देश के अलग-अलग सीमाव पर डटे है और उनकी मांगे मानने की बजाए सरकार उन पर गोलिया बरसा रही है सुनकर आपको बिल्कुल भी हैरानी नहीं होंगी कि मोधी सरकार ने किसानों पर गोलिया बरसाई है क्यूंकि मोधी सरकार का काम ही यही है सरकार तो अपने कान में रुई डाल कर बेटी है किसानों की आवाज सरकार को सुनाई नहीं दे रही है मोधी सरकार का कहना नहीं मान रहे हमारे देश के किसानों पर गोलिया बरसाई गई किसानों के ट्रैक्टल जलाए गए और आसू ग्यास के गोले भी दागे गए और देश के जवानों को किसानों के विरोध में खड़ा कर दिया गया किसानों का दुख देखने की वजाए उन पर गोलिया बरसा रहे है मोधी सरकार आए देखते हैं राजस्तान हरियाना बॉर्डर का यह नजारा